टोकलेट ममी से मैं सीमा सिंग आपका स्वागत करती हूँ, आज मां आपको बुद्धवार गणिज जी की कहानी सुनानी जा रही हूँ, अगर आप बुद्धवार गणिज जी का व्रत करते हैं, तो कहानी जरूर सुनी चाहिए, इससे कहानी और व्रत का पूरा फल मिलता है जानी इस प्रकार है, एक गाओं में एक बुढिया माई थी, वै गणिजी की परम भक्त थी, वै रोज गणिजी की पुझा करती थी, एक भर की बात है कि वै जब मिट्टी के गणिजी पनाती थी, तो जब उन्हें नहलाती थी तो गल जाते थे, तो वै बड़ी दुखी हो ज एक दिन उसने अपने मन की बात अपनी पडोसन को बताई कि पडोसन मैं रोज मिटी के गणेजी बनाती हूं लेकिन जब मैं उन्हें नहलाती हूं तो गल जाते हैं क्या करूं तो पडोसन ने कहा कि राज्य में राजा का महल का काम चल रहा है वहां बहुत ही पत्थर आये हु जी क्यों नहीं बनवा लेती उसी समय वे बुडिया राजा के महल के द्वार पर गई और वहां कारीगरों से बोली कि भाईया मैं रोज मिट्टी के गणेज जी बनाती हूं लेकिन जब मैं उन्हें नहलाती हूं तो वो गल जाते हैं क्या तुम मेरे लिए पथर के गणेज ज वे वाबस अपने घर आ गई उस समय जब कारीगर दिवार बना रहे थे तो दिवार बनाते बनाते वह वापस टेड़ी हो जाती शाम तक वे एक दिवार भी नहीं बना पाई शाम को जब राजा आये उन्होंने पूछा कि क्या हुआ कोई काम इह नहीं हुआ है तब कारीग कि हमारी ये दिवार बनती ही नहीं है बनते बनते वापस टेड़ी हो जाती है अगर तुम ये दिवार हमारी सीधी बनवा दो तो मैं तुम्हें सोने के गणिश जी बनवा के दूँगा उसी समय गणिश जी ने ये बात सुन ली और उसी समय गणिश जी की क्रपा से दूसरे जब कारीगरों ने दिवार बनाई तो दिवार बिल्कुछ सीधी और सही बन गई तब राजा की आग्या से सोने की एक प्रतिमा बुढ़िया को दे दी गई और गणेजी को पाकर बुढ़िया बहुत प्रसंद हुई हे बिंदायक जी महाराज जैसे आपने राजा के महल की दिवार सिधी करी वैसी सबकी करना कहने वाले की सुनने वाले की और हुकारा भने वाले की घरतियो तो पूरीयो पूरीयो तो परवान चड़े भूले बिसरे नाम तेरे बंडार में बरें तो आज मैंने आपको बुद्वार गणिजी की पोरानी कता सुनाई अगर आपको ये पसंद आती है तो प्लीज मेरा वीडियो लाइक करें चैनल सब्सक्राइब करें चोकलेट मामी से मैं सीमा सिंग धन्यवाद